Hi everyone, very good morning to you all. इस वीडियो में आप सबका welcome. मेरा नाम शशांक याग्निक है और क्रिकेट फील्ड से रिलेटेड जो भी कुछ बड़ी बड़ी खबरें हैं उन सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। ज़्यादा लंबा वीडियो ये होगा नहीं, छोटा सा वीडियो रहेगा और कोशिश ये रहेगी कि कम समय में आपको ज़्यादा से ज़्यादा खबरें बता सकूं, इंपॉर्टेंट खबरें जो भी कुछ हैं उनके बारे में जानकारी दे सकूं। तो शुरुआत कर लेते हैं सबसे पहली खबर के साथ। अब इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में जो सीरीज़ चल रही है उसका दूसरा टी ट्वेंटी मैच आज से खेला आज खेला जाएगा और धर्मशाला में ये मैच होना है। पहले टी ट्वेंटी में भारत जीत दर्ज कर चुका है, इसके बाद में अब इस टी ट्वेंटी में कोशिश ये रहेगी कि इस टी ट्वेंटी को भी जीतने के साथ में टीम इंडिया जो है वो सीरीज़ पर कब्जा कर ले। तो ये देखते हैं आज कि टीम इंडिया के नाम ये सीरीज़ हो पाती है या फिर तीसरे टी ट्वेंटी तक का वेट करना पड़ेगा या फिर श्रीलंका कमबैक करता है इसमें किस तरीके से, उस पर सबकी नज़रें रहेंगी। अब बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो फिर इस टी ट्वेंटी मैच से पहले श्रीलंका टीम को एक बड़ा झटका लगा है और दरअसल दो झटके लगे हैं क्योंकि दो टीम के प्लेयर्स वो इंजरी के चलते बाहर हुए हैं और उनकी जगह पे दो प्लेयर्स को शामिल किया गया है। अब आपको एक एक करके मैं उनके नाम बता देता हूँ। तो <clears throat> Theekshana एक प्लेयर हैं, दूसरे प्लेयर हैं कुशल मेंडिस, जिनको इंजरी के चलते इस टी ट्वेंटी सीरीज से बाहर होना पड़ा है। अब उनकी जगह टीम में शामिल किए गए दो प्लेयर, धनंजय डिसिल्वा टीम में शामिल किए गए और निरोशन डिकवेला को टीम में जगह दी गई है। तो देखते हैं कि ये जो चेंज है वो श्रीलंका के लिए पॉजिटिव के रूप में सामने आता है या फिर टीम की जो सिचुएशन चल रही थी पहले टी ट्वेंटी मैच में जो देखा था वो कंटिन्यू होती है एक बार और। उसके बाद में एक बार और मैं जो अपडेट्स हैं वो आपको और दे देता हूँ। अब टीम इंडिया में भी बदलाव हुए हैं। एक बदलाव टीम इंडिया में भी हुआ है। ऋतुराज गायकवाड़, आपको पता है पहले मैच से ठीक पहले वो चोटिल हुए थे, उनको इंजरी हुई थी हाथ में। उसके बाद में अब वो टी ट्वेंटी सीरीज से भी बाहर हो गए और उनकी जगह पे मयंक अग्रवाल को टीम में शामिल किया गया है। तो भारत की तरफ से एक ही चेंज है, लेकिन प्लेइंग इलेवन में क्या मयंक अग्रवाल को मौका मिलेगा इस पर सबकी नजरें रहेंगी। इसके बाद बात कर लेते हैं आप जो हाईलाइटिंग खबर है हमारे पूरे सेगमेंट की, जिसके चलते आप इस वीडियो को भी ओपन किए होंगे। wriddhiman saha और एक जर्नलिस्ट के बीच में जो भी कुछ कॉन्वर्जेशन हुआ था, तो अभी खबर निकल करके ये सामने आ रही है कि बीसीसीआई ने तीन मेंबर की कमेटी रिफॉर्म एक फॉर्म करी है और वो जो कमेटी रहेगी वो इस पूरे मसले को आ, मसले की जांच करेगी और इस पर जो भी कुछ अब इन्वेस्टिगेशंस होंगे या फिर जो भी कुछ इंक्वायरी होगी वो तीन लोग करेंगे। अब वो तीन मेंबर्स कौन-कौन है? Rajiv Shukla BCCI vice president हैं, उसके बाद में अरुण धूमल जो कि ट्रेजरर हैं और साथ में फिर जो एक अपेक्स काउंसिल के मेंबर हैं उनको भी शामिल किया गया है। उनका नाम अगर मैं आपको बताऊं तो प्रभजीत सिंह उनका नाम है। तो इस तरीके से ये तीन मेंबर्स रहेंगे जो कि इस पूरी जो भी इन्वेस्टिगेशन रहेगा या इंक्वायरी रहेगी wriddhiman saha वर्सेस जर्नलिस्ट जो भी कुछ मसला रहा था उसको देख रेख करेंगे उसकी। अब बात कर लेते हैं एक और हाईलाइटिंग खबर जो है वो खबर ये है कि wriddhiman saha ने, पहले तो आप सबको याद होगा, उस पत्रकार ने जो उनसे बातचीत कही उसका उन्होंने व्हाट्सएप का स्क्रीनशॉट ट्वीट किया था, तो उसके बाद ये मसला थोड़ा सा आगे बढ़ा। अब wriddhiman saha ने एक और बाद में उसके बाद चीज़ करी थी, वो wriddhiman saha ने किया था कि उन्होंने बोल दिया था कि वो जो भी कोई पत्रकार है उनका नाम वो रिवील नहीं करना चाहेंगे और उनका नाम वो रिवील अभी नहीं करेंगे, आगे चल करके अगर इस तरह की चीज़ें और हुई तब वो इस पर खुल के बात करेंगे, लेकिन फिलहाल वो नाम रिवील नहीं करेंगे, ऐसा wriddhiman saha की तरफ से ट्विटर के जरिए ही कहा गया था। अब इस पर एक और अपडेट आ गया है। अब टाइम्स ऑफ इंडिया में जो खबर छपी है उस खबर के मुताबिक wriddhiman saha तैयार हैं उस पत्रकार का नाम बताने के लिए। तो किस पत्रकार ने उनको धमकी भरे मैसेजेस किए थे, धमकी वाले टोन में मैसेजेस किए थे कि ये अच्छी बात नहीं है और मैं इसको ध्यान रखूँ, वो सब चीज़ें आपको पता है, उसके बारे में ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे। लेकिन जो मेजर चीज़ है वो ये है कि wriddhiman saha अब नाम बताने के लिए तैयार हो गए। ये खबर जो छपी है वो टाइम्स ऑफ इंडिया में छपी है, टाइम्स ऑफ इंडिया के हवाले से मैं आपको ये बता रहा हूँ। तो अब देखते हैं क्या कुछ इस पर और अपडेट्स आगे आते हैं, उनके बारे में भी आपको लगातार बताता रहूँगा। इसके बाद बात कर लेते हैं अगली खबर की। तो फिर श्रीलंका टीम जो है, जो टेस्ट टीम है, वो भी भारत पहुंच चुकी है और अब ये एक टी ट्वेंटी मैच आज खेला जाएगा, इसके बाद एक और टी ट्वेंटी मैच, उसके बाद फिर टी जो टेस्ट सीरीज़ है वो शुरू हो जाएगी। तो इस तरीके से कुछ कुछ आज की खबरें थी जो भी इंपॉर्टेंट लगी मुझे वो सब मैंने आपको बताई। I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ आप इसको लाइक कर दीजिए, साथ में आप कमेंट करके अपना फीडबैक भी दे सकते हैं। फिलहाल अभी इस वीडियो में इतना ही है। आप सबका इस वीडियो में जुड़ने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया और अब कल मुलाकात होगी आपके साथ कुछ और बड़ी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।